नवश्कार मैं हूँ सुक्रती रोई चैठर जी और बोल्स कई में आप सभी का स्वागत है सरदिया आ चुकी है और इस मौसम में आपकी तवचा को गर्म पानी का एहसास बहुत आरामदायत लगता है लेकिन क्या आपको मालूम है कि चैठर को गर्म पानी से धोने से क्या होता है बता दें कि आपके चैठर की तवचा बहुत समवेदन शील होती है तवचा के अंदर कई सारी रक्त वाहिकाएं होती हैं इसके अलावा चैठर पर पूरे शरीर से ज़दा रोम चिद्र होते हैं इन सब की वज़से ज़दा तापमान आपके चैठर के लिए नुकसान दायक है जब आप गर्म पानी से चैठरा धोते हैं तो चैठरी की रत वाहिकाएं प्रभावत होती हैं और चैठरे पर जलन और लाल धबे होने लगते हैं जब आप चैठरा गर्म पानी से धोते हैं तो ये आपके सिकन से नाचुरल ओईल को हटा देते हैं जैसे की आपके सिकन ड्राई लगने लगती है इसके अलावा जब ऐसी ड्राई और खिचा वाली स्किन पर आप मौस्टराइजर लगाएंगे तो मुहासो का खत्रा भी बढ़ जाता है गर्म पानी से चहरा धोने पर ड्राई तो होता ही है साथी ये स्किन की एज जल्दी बढ़ने का भी कारण बनते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि कॉलिजन और सीबम एजिंग के निशान को आने से रोपता है चहरा गर्म पानी से धोने से ये एजिंग के निशान जल्दी दिखने लगेंगे वहीं आपके रोम चिद्र इस तरह से नहीं बने कि वो अधिक तापमान जहिल सके इसलिए जब आप गर्म पानी से चहरा धोएं तो आपके चहरे की तवचा जल सकती है और निशान भी पढ़ सकता है चहरे पर इस्तमाल करने से पहले पानी का तापमान देख लें उतने ही गर्म पानी का इस्तमाल करें जितना आपकी तवचा बरदाश्त कर सके बहता रहेगा कि आप गुन-गुने या बिलकुल ठंडे पानी का ही इस्तमाल करें उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें